Hello friends, welcome back to Pretty Corner. और आज हम बात करेंगे सफला एकादशी के बारे में और इसकी कथा कहेंगे और मैं बताऊंगी आपको इसे कैसे करना है। और 2021 में यह व्रत 9 जनवरी को शनिवार को है और पूरा जो समय है वो स्क्रीन पे मैंने दे दिया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी कथा। बोलिए जय श्री हरि, विष्णु नारायण भगवान की जय हो। मोक्षदा एकादशी की व्रत कथा सुनकर अर्जुन ने प्रसन्न होते हुए कहा, हे कमलनयन, मोक्षदा एकादशी की व्रत कथा सुनकर मैं धन्य हो गया हूँ। हे मधुसूदन, अब आप पौष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी की महिमा बताने की कृपा करें। इस एकादशी का क्या नाम है, इस दिन किस देवता की पूजा होती है और इस व्रत के क्या विधान है, मुझ पर कृपा करते हुए आप यह सब मुझसे विस्तार में बताएं। अर्जुन की जिज्ञासा सुनकर श्री कृष्ण ने कहा, हे कुंती पुत्र, तुम्हारे प्रेम के कारण मैं तुम्हारे प्रश्नों का विस्तार से उत्तर देता हूँ। अब तुम इस एकादशी व्रत का महत्व सुनो। हे पार्थ, इस एकादशी के दिन भगवान श्री विष्णु को शीघ्र ही प्रसन्न किया जा सकता है। पौष मास की शुक्ल पक्ष की द्वादशी का नाम सफला है। इस एकादशी के आराध्य देव श्री नारायण हैं। इस एकादशी के दिन श्रीमन नारायण जी की विधि विधान के अनुसार श्रद्धापूर्वक पूजा करनी चाहिए। हे पांडुनंदन, इस एकादशी के आराध्य देव श्री देव नारायण हरि हैं। इस एकादशी के दिन श्रीमन नारायण जी की विधि के अनुसार श्रद्धापूर्वक पूजा करनी चाहिए। हे पांडुनंदन, इसे सत्य जानो कि जिस तरह नागों में शेषनाग, पक्षियों में गरुड़, ग्रहों में सूर्य चंद्र, यज्ञ में अश्वमेध और देवताओं में भगवान विष्णु श्रेष्ठ हैं, उसी प्रकार व्रत में एकादशी व्रत श्रेष्ठ है। हे अर्जुन, एकादशी का व्रत करने वाले व्यक्ति श्री विष्णु को अति प्रिय हैं। इस एकादशी में नींबू, नारियल, नैवेद्य आदि अर्पण करके नारायण की पूजा करनी चाहिए। मनुष्य को पाँच सहस्र वर्ष तपस्या करने से जिस पुण्य का फल प्राप्त होता है, वही पुण्य श्रद्धापूर्वक रात्रि जागरण सहित सफला एकादशी का व्रत करने से मिलता है। हे कुंती पुत्र, अब तुम सफला एकादशी की कथा सुनो। प्राचीन काल में चिंबावती नगरी में महेशमा नामक एक राजा राज्य करता था। उसके चार पुत्र थे। उसका सबसे बड़ा लुम्बक नामक पुत्र महापापी और दुष्ट था। वह हमेशा पराई स्त्री गमन में व वैश्यों के यहाँ जाकर अपने पिता का धन व्यय किया करता था। देवता, ब्राह्मण, वैष्णव आदि सुपात्रों की निंदा करके प्रसन्न होता था। सारी प्रजा उसके कुकर्मों से बहुत दुखी थी।
परंतु युवराज होने के कारण सब चुपचाप उसके अत्याचारों को सहन करने में विवश थे और किसी में भी इतना साहस नहीं था कि कोई राजा से उसकी शिकायत करता। परंतु बुराई अधिक समय तक पर्दे में नहीं रहती। एक दिन राजा महिष्मा को पुत्र के कुकर्मों का पता चल ही गया। तब राजा अधिक क्रोधित हुआ और उसने लुम्बुक को अपने राज्य से निकाल दिया। पिता द्वारा त्यागते ही लुम्बक को और सभी ने भी त्याग दिया। अब लुम्बक ने सोचा, कहाँ जाऊं, क्या करूं। अंत में उसने रात्रि को पिता के राज्य में चोरी करने की ठानी। वह दिन में राज्य से बाहर रहता व रात्रि में अपने पिता की ही नगरी में चोरी करता तथा अन्य बुरे कर्मों को करने लगा। वे रात में राज्य के लोगों को मारता पीटता व कष्ट देता था। वन में वह निर्दोष पशु पक्षियों को मारता व उनका भक्षण करता था। किसी किसी रात जब वह चोरी करके पकड़ा भी जाता तो भी राजा के डर से पहरेदार उसे छोड़ देते थे। कहते हैं कि कभी-कभी अनजाने में भी प्राणी ईश्वर की कृपा का पात्र बन जाता है। जिस वन में वह रहता था वह वन भगवान को भी बहुत प्रिय था। उस वन में प्राचीन पीपल का एक वृक्ष था तथा उस वन को सभी देवताओं का प्रिय वन मानते थे। वन में उसी पीपल के वृक्ष के नीचे महापापी लुम्बक रहता था। कुछ दिन बाद पौष मास की कृष्ण पक्ष की दशमी के दिन वस्त्रहीन होने के कारण लुम्बुक तेज ठंड के कारण मूर्छित हो गया। ठंड के कारण वह सो ना सका और उसके हाथ पैर अकड़ गए। उसकी रात कठिनाई से बीती, किंतु सूर्य उदय होने के पश्चात भी उसकी मूर्छा नहीं टूटी। वह ज्यों का त्यों ही पड़ा रहा। सफला एकादशी की दोपहर तक वह पापी मूर्छित ही पड़ा रहा। जब सूर्य के तपने की वजह से उसे कुछ गर्मी मिली तब वह उसे होश आया और वह अपने स्थान से उठकर किसी प्रकार चलते हुए भोजन की खोज में वन में फिरने लगा। उस दिन वह शिकार करने में असमर्थ था, इसीलिए पृथ्वी पर गिरे हुए फलों को लेकर पीपल के वृक्ष के नीचे आ गया। तब तक भगवान सूर्य अस्ताचल को प्रस्थान कर गए थे। भूखा होने के बाद भी वह उन फलों को ना खा सका, क्योंकि कहाँ तो वह नित्य जीवों को मारकर उनका मांस खाता था और कहाँ फल। उसे फल खाना तनिक भी अच्छा ना लगा। अंत उसने उन फलों को पीपल की जड़ में रख दिया और दुखी होने लगा और बोला, हे ईश्वर, ये फल आपको ही अर्पण है, आप ही इन फलों से तृप्त हो। ऐसा कहकर वह रोने लगा और रात्रि को भी उसे नींद नहीं आई और सारी रात्रि रोता रहा। इस प्रकार उस पापी से अनजाने में ही सफला एकादशी का उपवास हो गया।
उस महापापी के इस उपवास तथा रात्रि जागरण से भगवान श्री हरि अत्यंत प्रसन्न हुए और उसके सभी पाप नष्ट हो गए। सुबह होते ही एक दिव्य रथ अनेक वस्तुओं से सजा हुआ आया और उसके सामने खड़ा हो गया। उसी समय आकाशवाणी हुई, हे युवराज, भगवान श्री नारायण के प्रभाव से तेरे सारे पाप नष्ट हो गए हैं। अब तू अपने पिता के पास जाकर राज्य प्राप्त कर। जब यह आकाशवाणी लुम्बक ने सुनी तो वह अत्यंत प्रसन्न होकर बोला, हे प्रभु, आपकी जय हो। ऐसा कहकर उसने सुंदर वस्त्र धारण करे और अपने पिता के पास गया। पिता के पास जाकर उसने अपनी सारी कथा सुनाई। पुत्र के मुख से सारा वृतांत सुनने के बाद पिता ने अपनी सारा राज्य पुत्र को सौंप दिया और वन में चला गया। अब लुम्बक राज्य करने लगा। उसकी स्त्री और पुत्र भी श्री हरि के अनन्य परम भक्त हो गए। वृद्ध अवस्था में आने पर वह अपने पुत्र को सारा राज्य सौंपकर भगवान का भजन करने के लिए वन में चला गया और अंत में परम पद को प्राप्त हुआ। हे पार्थ, जो मनुष्य श्रद्धा और भक्ति से इस सफला एकादशी का व्रत व पूजन करते हैं, उनके सभी कष्ट, सभी पाप दूर हो जाते हैं। हे अर्जुन, जो मनुष्य सफला एकादशी के महत्व को नहीं समझते, उन्हें पुंज और सींगों के वह पशु ही समझना चाहिए। सफला एकादशी के महत्व को पढ़ने अथवा श्रवण करने से पुण्य की प्राप्ति होती है और सौ राजसूय यज्ञों का फल प्राप्त होता है। कथा का सार। यह सफला एकादशी की कथा हमें भगवान के अति कृपालु होने का भाव कराती है। यदि कोई मनुष्य अज्ञानवश भी प्रभु का सिमरन करे तो उसे पूर्ण फल की प्राप्ति होती है। यदि मनुष्य निश्चल भाव से अपने पापों की क्षमा मांगे तो उसे भगवान बड़े से बड़े पापों को क्षमा कर देते हैं। लुम्बक नामक जैसा पापी भी भगवान श्री हरि की कृपा से बैकुंठ का अधिकारी बना। अगर आप भी एकादशी का व्रत कर रहे हैं तो कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखें। एकादशी का जब हम व्रत करते हैं तो आपको चावल नहीं खाना है, और अगर आप व्रत बिल्कुल निर्जल व्रत रख रहे हैं तो अगले दिन यानी कि द्वादशी वाले दिन आप जल पीकर अपने व्रत का पारण कर सकते हैं। अगर आपने फलाहार रखा है तो आप फलाहार यानी कि आलू या फल वगैरह खाकर अपने व्रत का पारण कर सकते हैं। और अगर आप आपने पहले दिन फलाहार किया है तो आप भोजन खाकर भी अपने व्रत का पारण कर सकते हैं, लेकिन याद रखिए कि आपको चावल खाकर अपने व्रत का पारण नहीं करना है, उससे आपको दोष लगता है। बोलिए जय श्री हरि, लक्ष्मी नारायण भगवान की जय हो। और इस दिन आप विष्णु श्री हरि को पीले रंग के वस्त्र, पीले रंग के पुष्प और भोग लगाने के लिए पीले रंग की मिठाई का ही प्रयोग कीजिए, क्योंकि वो श्री भगवान विष्णु हरि को अत्यंत प्रिय है।
और यहीं पर हमारी कथा संपूर्ण हुई। मैंने समय, तिथि तथा आपको विधि सब संपूर्ण बता दी है विस्तार में। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा हो, आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं।